आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज, मैं हूं कविता सिंह। नमस्कार, हमारे इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। देश में जन्माष्टमी के 2 दिनों के रहस्य को लेकर असमंजस जारी है। लोगों के मन में यह सवाल उठ रहा है कि इस जन्माष्टमी आज मनाएं या फिर हम कल इसका व्रत रखें। जन्माष्टमी का शुभ मुहूर्त क्या है, कैसे पूजा अर्चना करें, इसी पर आज होगी बात। हमारे साथ देश के जाने माने धर्मगुरु जुड़ रहे हैं, उनके साथ भी बात करेंगे। आइए शुरू करते हैं हमारी ये खास पेशकश। देश भर में 2 दिन जन्माष्टमी मनाई जा रही है। पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार की अगर हम बात करें, अधिकतर हिस्सों में जन्माष्टमी, जबकि मथुरा और द्वारका में जन्माष्टमी कल मनाई जाएगी। अब सवाल ये उठ रहा है कि आखिर जन्माष्टमी 2 अलग अलग दिन क्यों मनाई जा रही है और किस दिन जन्माष्टमी मनाना ज्यादा शुभ होगा। जन्माष्टमी के इसी 2 दिनों के रहस्य पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ देश के प्रकांड विद्वान और बड़े पंडित मौजूद हैं। इनसे हम 2 दिनों के इस रहस्य पर भी बात करेंगे और चर्चा करेंगे और साथ ये भी जानेंगे कि भगवान कृष्ण के पूजन की सही विधि क्या होनी चाहिए और साथ ही ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि निशीतकाल पूजन का समय क्या है, व्रत का पारण कैसे करें, कब करें, व्रत को कैसे रखना है और माता देवकी के लिए सूतिका गृह बनाना इतना जरूरी क्यों है अब की बात। इस पर इन सभी सवालों का हम जवाब लेने की कोशिश करेंगे। धर्मगुरु हमारे साथ अभी जुड़ेंगे और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से जन्माष्टमी को सही तरीके से मनाना है और किस दिन व्रत रखना अत्यंत लाभकारी होगा। एक बार फिर से हम आपको बता दें कि आखिरकार ये चर्चा क्यों हो रही है इंडिया न्यूज पर। दरअसल देश के कई हिस्सों में जन्माष्टमी आज मनाई जा रही है। आपने देखा होगा आपके व्हाट्सएप पर मैसेज पर भी मैसेज भी आ रहे होंगे, जन्माष्टमी को लेकर लोग बधाई भी दे रहे होंगे, कॉल्स भी आ रहे होंगे। कई लोग हैं हमारे, कई ऐसे दर्शक होंगे जिन्होंने आज व्रत रखा होगा, लेकिन कई ऐसे दर्शक हैं जो कल व्रत रखेंगे। देश के कई हिस्सों में आज जन्माष्टमी मनाई जा रही है, लेकिन मथुरा और द्वारका की हम आपको बात बताएं, वहां पर जन्माष्टमी कल मनाई जाएगी। और इसीलिए लोगों के मन में ये दुविधा है कि आखिर ये 2 दिनों का रहस्य क्यों है, जन्माष्टमी 2 दिन क्यों मनाई जा रही है। देश के एक हिस्से में आज हम जन्माष्टमी के रंग देख रहे हैं, देखिए तस्वीरें आपके सामने हैं, और देश के कुछ हिस्सों में हम कल जन्माष्टमी के रंग देखेंगे। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या आज व्रत रखना सबसे अनुकूल होगा, आज अगर व्रत रखेंगे तो क्या विधि होनी चाहिए और कल व्रत किस तरीके से रखना चाहिए और किस दिन व्रत रखना सबसे ज्यादा लाभकारी होगा, फलदायी होगा। पूरा पैनल हमारे साथ जुड़ने वाला है। तो 2 दिन की जन्माष्टमी क्यों मनाई जा रही है, सबसे बड़ा सवाल यही है। और जन्माष्टमी में पूजन की सही विधि क्या होनी चाहिए, तिथि मुहूर्त क्या है। कृष्ण के रंग में देखिए भक्त पूरी तरीके से रंग गए हैं, लेकिन उनके मन में भी यही सवाल है जिसका जवाब उनको सिर्फ इंडिया न्यूज पर ही आज मिलेगा कि जन्माष्टमी 2 दिन क्यों मनाई जा रही है।
अमूमन आजकल यही देखा जा रहा है कि जो त्योहार होते हैं देश के कुछ हिस्सों में एक दिन मनाए जाते हैं और अगले दिन कुछ हिस्सों में वो त्योहार मनाए जाते हैं। श्रद्धा के हिसाब से भक्ति से सराबोर भक्त, देखिए किस तरीके से हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। कृष्ण भक्ति में डूबे ये भक्त है, छोटे छोटे भक्त भी है। तो रोहिणी नक्षत्र का प्रारंभ कब होगा, समाप्त कब होगा, निशीथ काल पूजन का समय क्या है, व्रत का पारण कैसे हो, व्रत को किस तरीके से रखना चाहिए, और जिस तरीके से हम आपको लगातार बता रहे हैं माता देवकी के लिए सूतिका गृह क्यों इतना जरूरी है, इस पर भी हम जवाब लेंगे। पूरा पैनल हमारे साथ मौजूद होगा बस थोड़ी ही देर में। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और हमारे मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। चर्चा का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको मिलवा दें हमारे मेहमानों से। ये देखें, पंडित राममिलन शुक्ला जी धर्मगुरु हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, पंडित जेके बेनीवाल धर्मगुरु हमारे साथ मौजूद हैं और आचार्य शैलेश तिवारी जी भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। राममिलन जी, पहला सवाल मेरा आप ही से है, आखिर ऐसा क्यों है, भक्तों के मन में ये असमंजस की स्थिति क्यों आजकल बनी रहती है हर त्योहार के मौके पर कि त्योहार को आज मनाए या फिर कल मनाए? और सबसे बड़ी बात तो यह है कि जन्माष्टमी का मौका है, व्रत भी रखना है, आज रखें या कल रखें, ये सवाल ही क्यों उत्पन्न हो रहा है?
भारतवर्ष पर्व प्रधान देश है और आपके इंडिया न्यूज के माध्यम से मैं विश्व के सभी दर्शकों को बताना चाहता हूं, भारतवर्ष में पंच देवोपासना का बड़ा महत्व है। शिव, सूर्य, दुर्गा, गणेश, विष्णु। जो आज जनमानस में ये प्रश्न उठ रहा है कि प्रायः दो पर्व क्यों होते हैं, तो संप्रदाय और साधना और शास्त्र का ज्ञान न होने के कारण ये एक जनसाधारण में प्रश्न उठना स्वाभाविक है। वैष्णव किसे कहा जाए, स्मार्त किसे कहा जाए, शैव किसे कहा जाए और सौर किसे कहा जाए, गाणपत्य किसे कहा जाए, जब तक हमें इसकी जानकारी नहीं होगी तो ऐसे प्रश्नों का उठना स्वाभाविक है।
जी।
और केवल जन्माष्टमी के बारे में नहीं, एकादशी में प्रायः वैष्णव और स्मार्त की बात आती है।
जी।
जो संप्रदाय के लोग हैं, संप्रदाय के आचार्यों ने जो एक परंपरा, एक शास्त्र की मर्यादा का पालन करने का जो सिद्धांत बताया है, यो शास्त्र विधि मुत्सृज्य वर्तते कामकारता, शास्त्रीय परंपरा के आधार पर वैष्णव और स्मार्त का ज्ञान जाने बिना ये सतह पर प्रश्न उठता रहेगा, उठता रहा है और उठना भी चाहिए।
जी।
तो आज मूल बात यह है कि भगवान कृष्ण के जन्मोत्सव के संदर्भ में ये प्रश्न आज ही नहीं उठ रहा है।
जी। जी।
और सनातन धर्म, विशेषकर दिल्ली के लोगों ने, सनातन सभा दिल्ली प्रदेश ने एक निर्णय लिया है और भारत सरकार भी सनातन धर्म सभा के परामर्श को आमंत्रित करती है और चर्चा के बाद अवकाश भी घोषित किए जाते हैं।
जी।
तो उसमें सबसे पहली बात यह आती है कि कृष्ण का जन्म जिस दिन उनकी जन्मस्थली मथुरा में मनाया जाए उस दिन janmashtami मनाई जाए, जिस दिन शिवरात्रि काशी में हो उस दिन शिवरात्रि मनाई जाए, जिस दिन भगवान राम का जन्म अयोध्या में हो उस दिन रामनवमी मनाई जाए।
जी।
ये एक धार्मिक, सामाजिक, सांस्कृतिक संगठन की दृष्टिकोण से बड़ी अच्छी बात है।
जी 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 जी।
लेकिन जब शास्त्र की बात आती है तो शास्त्र की, जैसे कि आपने अपने प्रश्नावली में लोगों को संकेत भी किया कि रोहिणी नक्षत्र कब प्रारंभ हो रहा है, कब क्या होना चाहिए, तो हमें ये जानना चाहिए, जब तक हम शास्त्र की मर्यादा का ज्ञान नहीं होगा तब तक ऐसे प्रश्न उठते ही रहेंगे।
जी, बिल्कुल बिल्कुल,
और इन प्रश्नों को जानने के लिए, इनके समाधान के लिए हमको शास्त्र के विज्ञ
जी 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 जी। आचार्य शैलेश जी, क्या ऐसा हो सकता है आज इंडिया न्यूज के मंच से हर सवाल का जवाब मिल जाए हमारे दर्शकों को और ये जो असमंजस की स्थिति है ये पूरी तरीके से दूर हो जाए?
सबसे पहले देशवासियों को, इंडिया न्यूज के सभी दर्शकों को janmashtami की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिए, भगवान कृष्ण का जन्म का जो विशेष है वह नक्षत्र पर आधारित है। रोहिणी नक्षत्र पर भगवान कृष्ण का जन्म हुआ और आज जो रोहिणी नक्षत्र है, रात्रि सप्तमी और अष्टमी आज दोनों है और कल अष्टमी और नवमी दोनों है।
जी।
तिथि का भी देखा जा रहा है, रोज आज भी और कल भी दोनों तिथि है। अष्टमी जो है वह आज रात्रि 8:47 से है और कल जो है वह सायंकाल 7:20 तक अष्टमी है। अष्टमी जो है वह कल रात को 12 बजे नहीं हो पा रही है और अष्टमी आज रात को 12 बजे हो रही है।
जी।
और चूंकि कृतिका नक्षत्र जो है वह 8:49 है, इसके बाद रोहिणी नक्षत्र शुरू हो जाता है।
जी।
तो मैं मानता हूं कि रोहिणी नक्षत्र आज है, रात्रि 12 बजे आज है, इसका मतलब भगवान कृष्ण का janmashtami आज मनाया जाना चाहिए। और जो चार महारात्रि है, जिसमें कालरात्रि, शिवरात्रि, अहोरात्रि और मोहरात्रि।
जी।
आज मोहरात्रि है और मोहरात्रि में विशेष रूप से भगवान कृष्ण के, भगवान विष्णु के आठवें अवतार कृष्ण भगवान की पूजा होती है।
जी।
इसमें भगवान कृष्ण के जो है बाल रूप की पूजा होती है और विशेष रूप से आज ही मनाई जानी चाहिए, क्योंकि रोहिणी नक्षत्र जो है वह कल सायंकाल 7:20 से समाप्त हो जाएगा और अष्टमी भी कल समाप्त हो जाएगा। कल नवमी 7:20 के बाद शुरू हो जाएगा और रात्रि 12 बजे भगवान कृष्ण का जन्म हुआ है द्वापर युग में, इसलिए अष्टमी आज होनी चाहिए।
जी जी। पंडित जेके बेनीवाल जी, आप भी यही कहेंगे कि अगर हम तिथि को ध्यान में रखें, मुहूर्त को ध्यान में रखें तो आज मनानी चाहिए janmashtami?
देखिए, सबसे पहले तो मैं इंडिया न्यूज के दर्शकों को भगवान श्री कृष्ण का जन्म होने वाला है और हम जन्म उत्सव मनाने वाले हैं।
जी
देखिए, मैं आपको, हमारे आचार्य ने बताया आपको, मैं इसी बात को थोड़ा सा और आगे आपको बढ़ा के बताता हूं। बात वही है, लेकिन सबसे मैं इसको धार्मिक आपको दृष्टि से बताता हूं। धर्म में जो हमारे पुराण में शास्त्र में जो लिखा है, हमारे पुराण शास्त्र में ये लिखा है, बार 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 इस बात का संशय होती है, आज इस बात को खत्म कर देते हैं कि जहां दो जब तिथियां आती हैं तो एक तिथि को कौन सी मनाए, हमेशा असमंजस रहा है। तो एकादशी रहो, रामनवमी रहो, janmashtami रहो, या कोई भी हो, शिवरात्रि हो, तो इसको कब मनाएं।
बिल्कुल जी जी
अब मैं इसको आगे आपको बिल्कुल स्पष्ट कर देता हूं आज कि सप्तमी अष्टमी कब लगी है। अब सप्तमी अष्टमी हमारे शाम को सायंकाल अभी 6 बज के कुछ मिनट, 8 बज के कुछ 40 मिनट पे होने वाली है, यानी 8:45 के आसपास। यानी कि सप्तमी खत्म होगी, अष्टमी शुरू होगी, उसी समय नक्षत्र शुरू हो जाएगा, रोहिणी नक्षत्र। यानी कि अब दूसरा पहलू आइए, यानी कि अब आज मनाए या कल मनाए, नहीं, हमारा वैवर्त पुराण क्या कहता है? हमारा वैवर्त पुराण हमारा यह कह रहा है कि जब हमारे वेदों शास्त्रों में कहा है कि जब सूर्य अस्त से लेके, सूर्य उदय से लेके और सूर्य अस्त तक जो नक्षत्र, जो घड़ी आती है, उसके अंदर हम उसको उपासना कर सकते हैं, उसकी पूजा कर सकते हैं, उसी को हमको मनाना चाहिए। जैसे कि अभी हमारे आचार्य जी ने बोला, पंडित जी ने कहा कि हमारे जन्म स्थान पे भी कल मनाई जा रही है, आज नहीं मनाई जा रही है।
जी
यानी कि कल सुबह सूर्योदय के बाद भी नक्षत्र, रोहिणी नक्षत्र रहेगा शाम तक, यानी कि ढाई पहर, ढाई घड़ी बोला गया। ढाई घड़ी का मतलब एक घंटा, एक घंटा भी अगर जब सूर्योदय के बाद में अगर जब वो नक्षत्र, वो रोहिणी नक्षत्र और वो अष्टमी रहती है तो उसी दिन मनाना चाहिए, ये हमारा पुराण कहता है। इसलिए ये कल janmashtami कल मनाई जाएगी।
पंडित राममिलन जी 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 जी
नहीं, मेरा मानना है कि अष्टमी आज इसलिए मनाया जाना चाहिए क्योंकि आज रोहिणी नक्षत्र है। रात्रि 12 बजे जो है आज भगवान का जन्म हुआ था 12 बजे रात्रि के बाद, और पूजन का विशेष महत्व रात्रि 12 बजे की होती है। और कल चूंकि 12 बजे रात्रि जो है नवमी हो जाएगी, इसलिए अष्टमी आज मनाई जानी चाहिए, बिल्कुल आज मनाई जानी चाहिए। और आज रोहिणी नक्षत्र भी है।
या तिथि उदया भवेत सा तिथि सकला भवेत, ये सूर्य सिद्धांत का है। या तिथि उदया भवेत सा तिथि सकला भवेत। बेनीवाल जी ने सही बात की, सूर्योदय के समय रोहिणी नक्षत्र भी है, अष्टमी भी है, इसलिए हाँ
और ढाई पहर भी है, ढाई पहर भी एक घंटे का है।
यानी आप ये कह रहे हैं कि कल मनाना चाहिए,
इसलिए जन्म स्थान के ऊपर नहीं, जन्म हमारे मथुरा वृंदावन में कल मनाई जा
लेकिन
लेकिन आचार्य
रही है।
भगवान
शैलेश जी तो कह रहे हैं आज ही मनाना चाहिए।
शैलेश जी बिल्कुल, देखिए शैलेश जी रोहिणी नक्षत्र की बात कर नहीं, हम उनसे
कृष्ण का जन्म का जो वर्णन है वह रात्रि 12 बजे रात्रि का वर्णन है।
उसमें बुधवार भी है, बुधवार नहीं आ रहा है,
उन्हें बात पूरी कर लेने दीजिए। जी
बुधवार नहीं आ रहा है बिल्कुल, इसलिए भाद्र मास भी है, रोहिणी
नहीं आ रहा है, उसमें भाद्र मास भी है, कृष्ण पक्ष भी है,
भाद्र
नक्षत्र नहीं।
रोहिणी
मास कृष्ण पक्ष अष्टमी
देखिए
नक्षत्र भी है,
तिथि
रोहिणी नक्षत्र क्या कहेंगे, रोहिणी नक्षत्र हमारा कल शाम तक है, यानी 7 बज के कुछ मिनट तक भी रोहिणी नक्षत्र है।
बिल्कुल।
यानी सूर्य उदय से लेके सूर्य अस्त तक हमारा रोहिणी नक्षत्र भी है और अष्टमी भी है।
7:20 तक रोहिणी नक्षत्र है।
यानी दोनों पाद अगर एक में आ जाते हैं तो उसी को मनाना बेहतर होता है। और उसमें भी आपको बता दूं मैं, उसमें भी आप सुन लीजिए, एक समार्थ होता है, एक बुद्धार्थ होता है।
जी
दो चीज, दो समार्थ की उसकी नहीं कर रहा हूं मैं, एक बुद्धा होती है, एक शुद्धा होती है, दो भक्ति होती है। ये हमारे सूर्योदय के साथ ही लगाई जाती है, इसलिए हमारी कल की जन्माष्टमी मनाना ही श्रेष्ठ है, उसी में उपासना करना श्रेष्ठ है।
चलिए आचार्य शैलेश जी, अगर कल ही मनाए तो फिर किस तरीके से मनाए, चलिए यही बता दीजिए आप।
देखिए, भगवान की अष्टमी कुछ लोग आज मना रहे हैं, कुछ लोग कल मना रहे हैं। भगवान का जन्मोत्सव ही मनाया जा रहा है, ना कि भगवान का जन्मदिन होना है। भगवान की पूजा करने की विशेष महिमा है। भगवान कृष्ण के जो भगवान विष्णु सहस्त्र नाम से जो है महाअभिषेक, दुग्धाभिषेक जो है दक्षिणावर्ती शंख से भगवान कृष्ण के रूप के, भगवान विष्णु के रूप को दुग्धाभिषेक किया जाए। शांताकारम भुजगशयनम पद्मनाभम सुरेशम विश्वाधारम गगन सदृशम मेघवर्णम शुभांगम लक्ष्मीकांतम कमलनयनम योगिभिर्ध्यान गम्यम वंदे विष्णुम भवहरम सर्वलोकैकनाथम। भगवान विष्णु को प्रणाम है और भगवान विष्णु की उपासना कृष्ण के रूप में, भगवान कृष्ण विष्णु भगवान के आठवें अवतार के रूप में की गई है। भगवान 16 कलाओं से निपुण है, इसलिए भगवान कृष्ण की पूजा आज भी उचित है और कल भी उचित है।
जी
इसमें अनुचित की कहीं कोई बात नहीं है। लेकिन रोहिणी नक्षत्र जो है, रात्रि में जो भगवान का जन्म हुआ था, वह जो हुआ था वह रात्रि में 12 बजे रात्रि को हुआ था, इसलिए अगर आज मनाया जाता है तो वह ज्यादा शुभ है।
जी चलिए पंडित राम मिलन जी, जिन्होंने आज मना लिया है या मना रहे हैं उनके लिए तो सही है, लेकिन फिर अगर जो लोग कल मना रहे हैं उनके लिए जरा आप विस्तार से बता दीजिए कि व्रत रखें तो कैसे रखें, व्रत का पारण कैसे हो, और जिस तरीके से हम लगातार बता रहे हैं माता देवकी के लिए सूतिका गृह किस तरीके से तैयार किया जाए, जरा ये भी बता दीजिए।
व्रत का जो सिद्धांत है और जो शास्त्र की मर्यादा है, पंचोपचार, षोडशोपचार, पुरुष सूक्त इत्यादि से जो भगवान के अभिषेक का विधान है, वो एक शास्त्रीय विषय है।
जी
लेकिन जो लोग आज मनाएंगे तो उन्हें कोई अपराध नहीं हो जाएगा और जो लोग कल मनाएंगे तो उनको कोई पाप नहीं लग जाएगा।
जी
वास्तविकता जो कृतिका नक्षत्र की बात है, क्योंकि कृतिका नक्षत्र का अपना रोहिणी नक्षत्र के साथ जो एक संबंध जिसको विद्ध हो रहा है ना, उसके परिहार के लिए कृतिका नक्षत्र का भी हमारे यहाँ हर नक्षत्र का एक देवता होता है, एक मंत्र होता है, उसकी उपासना पद्धति होती है, जो कर्मकांड के विशेषज्ञ व्यक्तियों के द्वारा ही बुला करके उस कार्य संपादन को कराना श्रेयस्कर होगा।
जी बिल्कुल।
और सबसे अच्छी बात यह है कि हम तीनों विद्वान इस बात पर सहमत हैं कि दोनों दिन हो, उसमें कोई आपत्ति नहीं।
जी जी
लेकिन जो हमारे बेनीवाल जी ने समर्थन किया कि संघे शक्ति कल हो गई, कल हमें दो चीजें मिल रही हैं, उदया काल में हमें अष्टमी भी मिल रही है और
यानी आपने ये साफ कर दिया कि कल अगर व्रत किया जाएगा, कल उपासना होगी, कल जन्माष्टमी मनाई जाएगी, तो जैसा कि भक्तों के मन में सवाल था कल ज्यादा फल मिलेगा
नहीं, वो स्वाभाविक है, अधिक से अधिकम फलम।
जी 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 बेनीवाल जी जी
इसका थोड़ा सा मैं विस्तार अगर आप कहें तो मैं कर सकता हूं। हमारे आचार्य बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। हमारे यहाँ देखो ये दो दो दिन की बड़े हमेशा ये असमंजस रहती है। अगर जब जिन जिन भक्तों को आज करनी है तो एक काम कर लें आप, अभी आप व्रत की बात कर रहे थे, तो अगर जब दो नक्षत्र में पड़ती है, हमेशा ही ये पड़ता है, दो नक्षत्र में पड़ती है, तो आज अगर जब व्रत रखना चाहे तो एक टाइम का फलहार कर लें, एक टाइम का व्रत कर लें, लेकिन पूरा जो व्रत होगा, जो उपवास होगा, वो कल ही माना जाएगा।
जी
सूर्योदय के बाद, सूर्योदय के बाद ही उपवास माना जाता है।
तो विधि क्या हो बेनीवाल जी, जल्दी से दर्शकों को यह भी बता दें, क्योंकि हम लगातार यही कह रहे हैं कि हम आपको विधि भी बताएंगे, किस तरीके से पूजन करना है ये भी बताएंगे, जल्दी से बता दीजिए।
देखिए पूजा विधि की बात, देखिए पूजा विधि तो हमारे यहाँ तो बहुत प्रकार की होती है, लेकिन अपनी अपनी हैसियत के हिसाब से होती है।
जी
कोई आदमी अगर बीमार है, कोई आदमी बूढ़ा है, कोई आदमी धनवान है, कोई आदमी गरीब है, हमारे यहाँ पूजा 9 किस्म की बताई गई है। लेकिन सबसे आसान पूजा मैं बता रहा हूं, आप अपने घर में बैठिए, गरीब आदमी है वो कहीं मंदिर नहीं जा सकता, बाहर नहीं जा सकता, आप अपने घर में, अगर जब आपके पास कुछ भी नहीं है, हमारे यहाँ तो ऐसी गरीबी है जहां रोटी खाने को नहीं है, आप कुछ नहीं है तो आप मानसिक भक्ति सबसे बड़ी ऊंची भक्ति बताई गई है।
जी
हमारे यहाँ पे सुरेश नवधा भक्ति।
बेनीवाल जी, बहुत बड़ी बात आपने कही, क्योंकि कहा भी यही जाता है कि भगवान तो भाव के भूखे होते हैं, लेकिन व्रत का संकल्प भी कैसे किया जाए।
अगर जब आप वृंदावन नहीं जा सकते, आपके पास गाड़ी नहीं है, पैसा नहीं है, आप क्या करेंगे?
पंडित राम जी जल्दी से। जी जी
आप पड़ोस के मंदिर में नहीं जाते, पैर है, पंगुले हैं, आप कहां जाएंगे? आपके पास भगवान कहते नहीं बेटा, मैंने सबको एक चीज दी है और वो सबके पास है, वो है मन।
जी
मन से भक्ति करिए और मन से सबसे श्रेष्ठ भक्ति होती है, बैठ के आप पूजा करिए, हर चीज करिए।
जी बिल्कुल। और पंडित राममिलन शुक्ला जी इसमें कुछ जोड़ना चाहते हैं। पंडित जी जी
हाँ हाँ, मैं ये कहना चाहता हूं कि कलयुग की विशेषता है कि कलयुग में मानस पुण्य का प्रभाव ज्यादा है। जैसा कि बेनीवाल जी ने हमारे यहाँ कहते हैं आपके पास कुछ नहीं है, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो में भक्त्या प्रेक्षति। आपके पास जल है, आपके पास तुलसी दल है और आपके पास कोई भी फल है नहीं है तो भावनाओं का फल है, आप उसको संकल्प हम ले सकते हैं।
जी यानी इसी से हम व्रत का संकल्प ले सकते हैं। जी
हविष्यान्नम सदाव्रती।
जी
आज आप शाम को संकल्प करें, जिन लोगों को आज करना था उनको कल शाम को संकल्प ले लेना चाहिए था कि हम कल भगवान का व्रत करेंगे।
और उपवास का मतलब बता देता हूं मैं। उपवास का हमारे पुराण में, वेद में लिखा हुआ है। उपवास का मतलब होता है उप, उप का मतलब समीप, वास का मतलब होता है जीवात्मा का परमात्मा के पास जाना, इसका मतलब उपवास। और आजकल उपवास का मतलब है शरीर को आप विटामिन डी प्रोटीन ना दें और आप जो ना खूब मालपूड़ा खाएं फिर रात को, ये उपवास नहीं है। ये तो एक खेल खिलौना बन गया, हमारे त्योहारों को बिगाड़ दिया है। हमारे त्योहारों में ऐसा नहीं बता, हमारे त्योहारों में बताई गई है भक्ति करो, भगवान की भक्ति, उपासना, मन को भगवान के समीप ले जाना, ये उपासना।
बिल्कुल, कृष्ण भक्ति में पूरी तरह से रम जाए। आचार्य शैलेश जी जी
देखिए, महानगरों में आज उपवास व्रत लोग करते हैं।
जी
उपवास का मतलब होता है लोग फलाहारी कर लेते हैं और नाना प्रकार के रेस्टोरेंट में जाते हैं और फलाहार की थाली खा करके बोलते हैं हम उपवास हैं। वो ऐसा उपवास नहीं मान्य है।
जी
उपवास का मतलब होता है दो तरह का, या फलाहार का मतलब होता है आप या तो एक समय दूध लें, फल लें या जल लें, या पूरी तरह से निराहार उपवास करें और दूसरे दिन पारण करें। पारण जो होता है भगवान सूर्य को अर्घ देकर किया जाता है, न कि रात्रि को बस भगवान की पूजन कर लिए और पारण हो गया।
पारण उस दिन माना माना ही नहीं जाएगा।
पारण का मान्य होता है कि भगवान सूर्य को अर्घ दें दूसरे दिन।
जी जी जी
आज दिन भर उपवास और रात्रि भर पूरा रात्रि उपवास, और इसके बाद दूसरे दिन जो है आप भगवान सूर्य को दर्शन करें, उनको अपना स्नान करके पूजन करके उनको अर्घ दें और इसके बाद ब्राह्मण के लिए, गरीब के लिए दान रखें, इसके बाद पारण करें, इसके बाद भोजन करें। उसी का मतलब है पूर्णता फल, पूरा तरह से व्रत का वही महत्व है। त्वदीयम वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पयेत, जो भगवान ने मुझे दिया है वही हम भगवान को समर्पित करते हैं। ऐसी प्रार्थना करते हुए भगवान विष्णु को ध्यान करें। ओम भगवते वासुदेवाय नमः, जितना ज्यादा से ज्यादा मंत्र हो इसका जप करें। भगवान कृष्ण का ओम कृष्णाय नमः, वासुदेवाय नमः, गोविंदाय नमः, गरुड़ध्वजाय नमः, गुणानिधाय नमः, दामोदराय नमः, माधवाय नमः, केशवाय नमः, नारायणाय नमः, इन सब मंत्रों का भगवान कृष्ण के 1000 नामों का, सहस्त्र नामों का अलग अलग तरीके से जप करे, पाठ करे, तुलसी के माला से जप करे तो ज्यादा विशेष लाभ की प्राप्ति होती है।
पंडित राम मिलन जी।
हाँ, पारण का विशेष, जैसे हमारे तिवारी जी ने बोला, पारण का विशेष महत्व एकादशी के व्रत में है। राम का जन्म है, कृष्ण का जन्म है, इनके जन्म के बाद जो उनका चरणोदक होता है, प्रसाद होता है, वो ग्राह्य है। ऐसा विधान नहीं है कि हम सूर्योदय तक निराहार रहें और करें। हाँ, जो समर्थ हैं वो कर सकते हैं, लेकिन विशेष रूप से भगवान के अभिषेक का अगर हम चरणामृत नहीं लेंगे तो व्रत की अवज्ञा हो जाएगी।
नहीं, चरणामृत तो प्रसाद हो गया, प्रसाद को आप प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन
भगवान के कृष्ण की भक्ति के प्रति।
हाँ, क्योंकि मथुरा में भी हम इस तरह की तस्वीरें देखते हैं, प्रसाद का ग्रहण होता है।
अन्न का आहार जो है रात्रि को मान्य नहीं है। 12 बजे के बाद अन्न का आहार रात्रि को मान्य नहीं है, इसलिए पारण का जो महत्व है वह सूर्य उदय के बाद ही महत्व है। अगर आपको अन्न खाना है तो सुबह सूर्य उदय होने के बाद ही खाएं, और 12 बजे रात्रि को भगवान का जन्म होता है, 12 बजे के बाद 1 बजे तक रात्रि तक आप पूजन करते हैं, इसके बाद ना तो आप फल खा पाएंगे ना अन्न खा पाएंगे। हाँ, भगवान का चरणामृत जरूर पान करें, और चरणामृत जो है वह प्रसाद है, वह अन्न नहीं है, वह फल नहीं है।
जी जी बेनीवाल जी, बस 20 सेकंड का वक्त है मेरे पास, जल्दी से अपनी बात जोड़ दीजिए।
तो देखिए, आज आप भगवान को बुला लेते हैं।
जी जी
आजा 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 नंद नंदन, तेरा ब्रज सुना आजा आजा नंद नंदन, ब्रज रस पिला जा नंद नंदन, आजा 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 नंद नंदन, मुरली मधुर सुना जा नंद नंदन, आजा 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 नंद नंदन। देखिए, हमें भगवान को रो के पुकारना है, यही उपासना है, यही साधना है।
जी जी, हाँ,
सच्चा जन्मोत्सव यही मनाना है कि भगवान प्रकट हो। भगवान तो सर्वव्यापक हैं, वो तो आपके स्टूडियो में हर जगह कण कण में व्यापक हैं। वो प्रकट होना है, प्रकट होना है, केवल प्रकट है, रो के पुकारिए, भगवान आपके सामने खड़े होंगे, ये मैं दावा के साथ कहता हूं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल, बहुत बहुत।